वनकम, वंदनम, स्वागतम, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपकी प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian Express के Editorial आइडिया और एक्सप्लेनेशन पेज के डिस्कशन पे। तो आज आर्टिकल काफ़ी सारे आर्टिकल्स हैं। सॉरी गाइज, एक्चुअली क्या है, सुबह थोड़ा लेट उठी तो मैं कवर नहीं कर पाई और मुझे जाना था दस बजे लाइब्रेरी के लिए निकलना था, तो इसलिए मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाई क्योंकि, और ऊपर से मैंने मतलब रीड कर लिया था लेकिन मैं रिकॉर्ड नहीं करा क्योंकि आर्टिकल कम से कम आप ले लीजिए आज सात आठ आर्टिकल्स हैं अगर हम एक्सप्लेनेशन पेज को कवर करते हैं तो, ठीक है। तो आप मुझे एक सजेशन दीजिए, मैं को पूछना था कि अगर आपको देखिए, मैंने एक चीज़ देखी है, अगर मैं सुबह कवर करती हूँ तो मैं इंपॉर्टेंट दो तीन आर्टिकल्स, मैक्सिमम दो तीन आर्टिकल्स होते हैं जो मेरे वन एंड हाफ आवर्स के अंदर कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको सुबह आर्टिकल्स मिल जाएगा, न्यूज़ मिल जाएगा। लेकिन अगर आप कह रहे हैं कि Editorial और आपका जो एक्सप्लेनेशन पेज है वो सब कुछ आपको एक साथ चाहिए, तो गाइज़ या तो आप आ, मुझे बताइए कि मैं शाम को, क्योंकि मैं सुबह नहीं कर पा रही हूँ, मैंने देखा है मुझे तीन महीने से ज़्यादा हो गया है रिकॉर्ड करते करते, तो मैंने कहा कि मैं कोशिश करती हूँ कि सुबह ही मेरा काम शुरू होने से पहले मैं काम कंप्लीट कर दूँ, तो टाइम बहुत ज़्यादा ले रहा है, मुझे भी देखना है क्योंकि मेरी भी स्टडीज़ हैं। तो आप मुझे सजेस्ट कीजिए, अगर आप लोग कॉपरेट करेंगे कि मैम शाम तक चल जाएगा तो मैं शाम को वीडियोस डाल दूँगी जिसमें सब कुछ कवर होगा आपका एक्सप्लेनेशन में, एक भी आर्टिकल मैं फिर नहीं छोड़ूंगी, इस टाइम तक आपको मिल जाएगा, कोशिश करूँगी और जल्दी मिल जाए, आ, सात बजे तक, साढ़े सात तक, ठीक है। कई बार क्या होता है वीडियो मैं जल्दी दे देती हूँ सुबह, लेकिन सर की क्लासेस, सर की मीटिंग्स होती हैं बहुत बार, सर चैनल पे जो मैं उनको वीडियो भेजी हुई होती हूँ उस पर वो देखते ही नहीं हैं, तो इसीलिए वो कई बार जो है अपलोड आपको बहुत शाम को मिलता है, जबकि वो सुबह की रिकॉर्ड की हुई वीडियो है, ठीक है। उसका भी कुछ सोल्यूशन हम निकालेंगे, मैं अपने हैंड से ही रिकॉर्ड अपलोड करने का आगे हम देखेंगे, ठीक है। तो आप मुझे एक सजेस्ट कीजिए कि आप अगर शाम तक अगर आपको कोई इशू नहीं है तो मैं शाम को ही भेज दूँगी सारा कवर करके, अगर नहीं तो मैं अपने हैंड से भी कोशिश करूँगी कि सुबह ही मैं कवर कर दूँ ताकि आप भी फ्री हो जाओ इस एनालाइज से और मैं भी हो जाऊँ, ठीक है। बाकी देखते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगी, नहीं तो मैं ऐसे करूँगी जितना हो सके इंपॉर्टेंट, इसीलिए मैं सुबह इंपॉर्टेंट ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स सुबह कवर कर देती हूँ। तीन चार आर्टिकल्स ही होते हैं जो बहुत ही हाईली इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए आप में से स्टूडेंट बार बार ये कह रहे हैं कि मैम जैसे सर सारा आर्टिकल कवर करते थे, देखिए आप कभी भी, अभी पिछले तीन महीने से मैं कंटिन्यूसली कर रही हूँ, ठीक है, तो आप देखना हम वो आर्टिकल रिपीट नहीं करते हैं जो ऑलरेडी कवर किया हुआ है। टॉपिक क्लाइमेट चेंज का हो गया, इकोनॉमी का हो गया, एमएसपी हो गया, बहुत सारे आर्टिकल्स आपने देखे होंगे रिपीटेडली आती हैं, सेम है, बस थोड़ा बहुत पॉइंट ऑफ व्यू पॉइंट जो है राइटर का अलग होता है किसी अलग कंटेक्स्ट को लेकर। कभी एमएसपी को लेकर वो गवर्नमेंट को लेकर बताएंगे, कभी फार्मर्स को लेकर बताएंगे, कभी जो है इंडिविजुअल कंज्यूमर के राइट्स को लेकर बताएंगे, राइट। तो सेम कई बार क्या होता है सेम ही इशू होता है, थोड़ा सा पर्सपेक्टिव अलग हो जाता है, इसलिए तो उसको रिपीटेटिव को हम नहीं लेते हैं। लेकिन बाय the way जहाँ इंपॉर्टेंस होता है उसको मैं नहीं छोड़ती हूँ। बहुत रेयर हुआ होगा कि बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और हमने उसको कवर ना किया हो, ठीक है।
तो आप मुझे बताइएगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि आप भी परेशान ना हो और सुबह ही जो है हम इसको सबको काम कंप्लीट कर दें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए आज एक आर्टिकल सबसे ऊपर जो है हेल्थ के बारे में है। कल भी यूनिवर्सल हेल्थ के बारे में था एक्सप्लेनेशन पेज पे, आज भी वापस एक्सप्लेनेशन पेज के अंदर है यूनिवर्सल हेल्थ के बारे में है। उसमें जो है इंश्योरेंस की एज बढ़ाने पे है, क्या है वो देखते हैं। यहाँ पे हेल्थ का हो गया। एक आर्टिकल यहाँ पे नीचे जो है अभी इंडिया और मॉरिशस ने क्या किया है, अपने जो ट्रीटी है किस से रिलेटेड, टैक्स से रिलेटेड ट्रीटी है एक, ठीक है, इसको बोलते हैं डी ए टी टी बोल डी सॉरी इसको बोलते हैं डी टी ए ए बोलते हैं, डबल टैक्सेशन अवॉइड एग्रीमेंट, ठीक है। उसके बारे में एक्चुअली इसको बताया नहीं है, थोड़ा घुमाया है राइटर ने इस पर, लेकिन पूरी स्टोरी क्या है, बात क्या है, उसको मैं आपको बिल्कुल ज़ीरो से बताऊंगी कि इशू क्या है, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे आर्टिकल एक्सप्लेनेशन पे वन बाय वन कवर करते हैं, ठीक। तो देखिए यहाँ पे ना राइटर थोड़ा सा जो है एक इमेजिनेशन से शुरू कर रहे हैं। राइटर कह रहे हैं कि आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि आपको अचानक से एक एक्सपेरिमेंट करने या एक्सपीरियंस करने पे आ रहा है कि अचानक से जो है क्राइसिस शुरू हो गया है देश में, हॉस्पिटलाइज हॉस्पिटल में, ठीक है, वहाँ पेशेंट्स, ड्रग्स, इन सब की कमी होने लग गई है और आपके पास वहाँ पे दो क्राइसिस हैं। एक तो है एक तो बीमारी का कि आप या आपके फैमिली मेम्बर्स जो है पेशेंट है, दूसरा ये है कॉस्ट का कि आपके पास पैसा कम पड़ रहा है और आप डॉक्टर से ये पूछ रहे हो कि डॉक्टर हमारा बिल बहुत ज़्यादा आ गया है और हमारा जो रिसोर्स है यानी हमारे पास जितना भी पैसा है वो भी ख़त्म हो चुका है, तो क्या आप कुछ कर सकते हो, ठीक है, can you do something about the bill. तो ऐसी वाली जो स्कैरी सिचुएशन है ये इसलिए इंडिकेट करते हुए इमेजिन करवाते राइटर बता रहे हैं क्योंकि ऐसा ही कुछ हो रहा है हमारे इंडिया में कि हेल्थ सेक्टर में जो एक्सपेंडिचर है वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ होता जा रहा है, ठीक है। तो और ऊपर से आउट ऑफ पॉकेट कॉस्ट जो है वो भी बहुत ज़्यादा, आउट ऑफ पॉकेट कॉस्ट मतलब यानी जो आपके इंडिविजुअल आपके जो सिटीजन्स हैं गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ के अलावा, जैसे गवर्नमेंट कितनी सारी फैसिलिटीज़ देती हैं, आयुष्मान भारत है, जन आरोग्य है और भी है, है ना, मातृत्व योजना है, ठीक है, बच्चों के लिए है, ओल्ड एज के लिए है, इंश्योरेंस हो गए, तो इसके अलावा भी चीज़ें जब होती हैं काफ़ी बार जो होता है कि क्या होता है क्योंकि आ, हम लोग जो गवर्नमेंट जो हेल्थ है ना वो मोस्ट ऑफ इंडियंस जो है गवर्नमेंट हॉस्पिटल से ज़्यादा प्राइवेट हॉस्पिटल्स को जाए जाके कंसर्न करते हैं हम लोग, ठीक है। तो राइटर भी इसी चीज़ में बता रहे हैं। तो इससे क्या होता है कि आउट ऑफ पॉकेट यानी जेब से जो खर्च है वो बहुत ही ज़्यादा है इंडियंस का, ठीक है। तो इसका क्या है रीज़न, इसी वजह से जो है इस पे पूरा आर्टिकल बता रहे हैं राइटर। इसके अलावा अभी क्या हुआ था, रिसेंटली जो है सुप्रीम कोर्ट ने अभी एक एनजीओ के द्वारा फाइल करी करी गई पिटीशन थी, पीआईएल थी, उस पर सुनवाई करते हुए इन्होंने जो है क्लिनिकल एस्टैब्लिशमेंट आर्टिकल एक्ट के रूल नंबर नाइन को जो है सुप्रीम कोर्ट ने याद दिलाया और ये बोला जितने भी प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं जिसके अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट के हेल्थ स्कीम्स अप्लाई हैं, जैसे आपको पता होगा कि आयुष्मान भारत जो स्कीम है, ठीक है, जिसमें गोल्डन कार्ड्स मिलते हैं, उसमें क्या होता है कि जितने भी फैमिलीज़ हैं पाँच लाख तक आप जो है हेल्थ सर्विस ले सकते हो किसी भी हॉस्पिटल से। उनके पास एक लिस्ट होती है कि क्या कौन कौन सी जो है प्राइवेट हॉस्पिटल जो है आयुष्मान के अंदर जो है सर्विसेज देती हैं, ताकि है ना आपको ये पता होगा आयुष्मान हेल्थ के। तो उसमें क्या है कि राइटर यहाँ कहीं यहाँ पिटिशन लगाया गया है कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं ज़्यादा चार्ज कर रही हैं आयुष्मान के तहत भी, ठीक है, जबकि इसमें चार्जेस का है ही नहीं, ठीक है, सब कुछ गवर्नमेंट लेगी, पेशेंट से चार्जेस लेना ही नहीं है और काफ़ी जगह वेरी करता है प्राइस का। तो यहाँ पे जो है सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई है और ये बोला है कि आपके पास छः हफ्ते का वीक है, स्टेट को बोला है छः हफ्ते का वीक है और आपको ये सारा मेजरमेंट बताना है, क्लियर करना है। तो राइटर यहाँ ना एक चीज़ तो ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या ये जुरिडिक्शन गवर्नमेंट का है कि गवर्नमेंट फेल हो चुकी है और उस पर जो है आपकी सुप्रीम कोर्ट जो कोर्ट है, कोई भी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जो है वो इंटरवेंशन कर रही है कि ये ठीक है, ठीक है, एक तो ये हो गया। दूसरी बात जो है राइटर यहाँ ये बताना चाह रहे हैं कि देखिए अगर हम बात करें कि आपके पॉलिसीज़ की, हेल्थ की पॉलिसी, एक पॉलिसी कैसी होनी चाहिए, एक कोई भी हेल्थ पॉलिसी स्पेशली अपने सिटीजन्स के इस चीज़ पे डिपेंड करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई भी जो है अगर बीमार है आपकी फैमिली में कोई भी, तो जैसे ही आप हॉस्पिटल में एडमिट करते हो सबसे पहले वो बिल की बात करते हैं। आपने देखा होगा एडमिट होते ही आप वो कहेंगे कि आपके इनके चार्जेस वगैरह आप जो है प्री एडवांस में आप जो है सबमिट कर दीजिए। अगर स्पेशली ऑपरेशन है, अगर ऑपरेशन कोई भी ऑपरेशन होगा तो उसके लिए तो आपको पहले ही पैसे हाफ से ज़्यादा पैसा सबमिट करना होता है in the case of private hospital, ठीक है। तो राइटर यही कह रहे हैं कि जबकि रियल असल में पॉलिसी, हेल्थ पॉलिसी वही होती है कि जिसमें मनी को प्रेफरेंस ना देकर मैं पहले इलनेस को प्रेफरेंस दिया जाए, इंसान जो बीमार है उसको क्योर करने पे फोकस किया जाए, ठीक है। और उसी के लिए जो है एक अच्छा, एक इफेक्टिव और एक फ्री केयर जो है हेल्थ केयर, जिसमें सोशल क्लासेस के हिसाब से ना बैठकर कि जैसे ये गरीब है, ये अमीर है, ये मिडिल क्लास है, इस हिसाब से ना होते हुए बिना सोशल कैटेगरी के ही हेल्थ केयर जो मिलता है वही सबसे बेस्ट हेल्थ केयर है। अब जैसे राइटर यहाँ पे फोकस कर रहे हैं यूनिवर्सल हेल्थ केयर। देखिए यूनिवर्सल हेल्थ केयर क्या होता है, जिसमें सरकार क्या करती है, टैक्स कलेक्ट करती है जिस लोगों के द्वारा। जैसे इंडिया में जीएसटी है, ठीक है, जीएसटी जो कि हर एक प्रोडक्ट पे आपका टैक्स लगता है, इनडायरेक्ट टैक्स, ये एक सोर्स हो गया गवर्नमेंट का revenue generation from the tax, right. तो इसमें क्या होता है कि सरकार इन्हीं टैक्स से पैसे लेते हुए लोगों के जो हेल्थ केयर है, जैसे हमारे में पीडीएस सिस्टम है, अब पीडीएस सिस्टम के लिए पैसा कहाँ से आता है, तो टैक्स से ही तो लेती है ना, जीएसटी से ही पैसे लेती है, और जिससे वो किसानों से जो है गेहूँ हो गया आपका, ठीक है, वीट हो गया या राइस हो गया, जितने भी प्रोक्योरमेंट करने का वो है ग्रेन्स हैं, उन सबको पीडीएस सिस्टम में वो डिस्ट्रीब्यूट करती है। तो ऐसे ही राइटर कह रहे हैं कि यूनिवर्सल हेल्थ केयर भी ऐसा होता है जो कि टैक्स से होता है, ठीक है। तो उस चीज़ को प्रोवाइड कराना और इसके साथ साथ जो रिच को सब्सिडीज दी जाती है, जैसे रिच लोग जो होते हैं या रिच कम्युनिटी जो है वो हेल्थ जो पुअर्स होती है उनको सब्सिडी देना, ताकि कोई भी सोसाइटी के अंदर जो है पुअर और जो रिच है उसका जो डिफ्रेंशिएट है वो ना रहे रिगार्डिंग हेल्थ के। एटलीस्ट हेल्थ में तो जो है बिना सोसाइटी क्लासेस के जो है जिसको जितनी ज़रूरत है हेल्थ की, यानी बीमारी के हिसाब से जो है वहाँ पे उन्हें सर्विस दी जाए रेदर देन मनी के हिसाब से, ठीक है। तो राइटर ये कह रहे हैं कि वही एक हेल्थ सर्विस ज़्यादा अच्छा होता है जिसमें कि जैसे अगर आप बाई चांस कोई अच्छा कोई कोई भी व्यक्ति जो है चलता फिरता अचानक से रोड पे हार्ट अटैक से गिर जाता है, तो वहाँ पे जीने और मरने की जहाँ क्वेश्चन है वहाँ पे जो है मनी और सोशल स्टेटस ना बात करती हो, रेदर देन उसके जो उसकी जो इशू है यानी हार्ट अटैक है, तो उस डिजीज़ और उसको क्योर करने पे ज़्यादा फोकस होना चाहिए। तो इसके लिए आपके पास एक अच्छी पॉलिसी होना चाहिए, एक अच्छा इंश्योरेंस, एक अच्छी से जो मेथड वे होता है जिसमें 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 आपकी मनी जो है, मनी या आपकी जो सोशल क्लासेस है वो प्रायोरिटी में ना हो, तभी जो है आप इनसे बढ़कर जो है इंसानियत और इंसान की जो बीमारी है उस पर फोकस करो करोगे, ठीक है। राइटर ये बता रहे हैं। इसके अलावा राइटर ने ये बात बोली है कि देखिए इंडिपेंडेंस जब से हम आज़ाद हुए हैं तब से ही हमारा मेन फोकस था कि हमारे यूनिवर्सल हेल्थ केयर को जो है फोकस करना है, और कुछ स्टेट्स ने करा भी। इवन राइटर कह रहे हैं कि कुछ स्टेट में तो क्या है कि आपके गवर्नमेंट हॉस्पिटल से ज़्यादा जो आपके प्राइवेट प्लेयर्स हैं उन लोगों ने बहुत बड़ा गेम शुरू किया है, जैसे उनके बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल्स, बहुत बड़े बड़े जो है बिल्डिंग्स बना के, ठीक है। जबकि रेदर देन यहाँ ये काम किसका होना था, आपके पब्लिक फैसिलिटीज़ किसके लिए गवर्नमेंट के द्वारा करनी थी, लेकिन यहाँ पे जो गेम है वो प्राइवेट कंपनीज के द्वारा की जा रही है, प्राइवेट प्लेयर्स के द्वारा किया जा रहा है। इवन राइटर कह रहे हैं कि कुछ लोग तो जो है हॉस्पिटल एज अ चैरिटी के फॉर्म में स्टार्ट कर रहे थे, ठीक है, ये शुरुआत की बता रहे हैं इंडिपेंडेंस के बाद से, लेकिन जब लेटर ऑन उन्हें पता चला कि हेल्थ केयर जो है बहुत ही ज़्यादा लुक्रेटिव है, यानी बहुत ज़्यादा इसमें जो है आपको फ़ायदा हो सकता है, तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सर्विसेज दी गई, जबकि गवर्नमेंट के द्वारा जो प्राइमरी केयर्स होती है उससे भी बेहतरीन जो सर्विसेज हैं इन प्राइवेट प्लेयर्स के द्वारा किया जाना लगा। तो इससे क्या होता है कि देखिए हर इंसान अपनी अपनी लाइफ के लिए इम्पॉर्टेंट जो है हर चीज़ जो भी कमाता है अच्छे खाने और अच्छे हेल्थ के लिए फोकस करता है। तो राइटर भी यही कहना है कि और जब से लिबरलाइजेशन होने लगा आपका लाइक नाइनटीन नाइन्टी के बाद से, ठीक है, और तो इससे क्या हुआ कि इन प्राइवेट जो सेक्टर था आपका हॉस्पिटल का, इसमें लिबरलाइजेशन के बाद से बाहर की कंपनी या बाहर के जितने भी एफपीआई या एफडीआई इन्वेस्ट करने वाले, क्या हुआ, इन्हें दिखा कि भैया इंडिया में प्राइवेट हॉस्पिटल्स काफ़ी अच्छा चलता है, तो इस पर इन्वेस्ट करने लग गए। तो इससे क्या हुआ कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं इनको फंडिंग मिल गई, ठीक है, तो इन्होंने बड़े से बड़े बिल्डिंग्स लगाए, बड़े से बड़े फैसिलिटी सब कुछ लगाया। तो राइटर इससे कह रहे हैं कि इससे क्या होता है कि लोग जो हैं, ठीक है, वो कहाँ से जल्दी से जल्दी क्या है प्राइवेट केयर की तरफ शिफ्ट होने लगे। अगर आप पुअर से poor even middle class family में देखोगे तो लोग आज कह रहे हैं आज जो है हेल्थ सेक्टर जो चीज़ आपके गवर्नमेंट को देनी थी वो चीज़ आज प्राइवेट प्लेयर दे रहे हैं। तो इससे क्या है, मिडिल से मिडिल क्लास फैमिली भी जो है आप सीधा अपने प्राइवेट सेक्टर्स के से ही सर्विसेज लेना प्रेफर कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर बता रहे हैं कि इससे ये पता चलता है कि इंडिया का जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो कैसा है। तो यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहे हैं। तो राइटर बताना चाह रहे हैं, पहली बात तो इंडिया का जो हेल्थ केयर है ना वो मार्केट रूल बेस्ड नहीं होता, ये अनप्रिडिक्टेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है एक अलग डोमिनेंट मार्केट इकोनॉमी चलती है हेल्थ केयर की, ठीक है। तो यहाँ पे इसके साथ साथ जो है दूसरा एक और चीज़ ये बताना चाह रहे हैं कि यहाँ पे क्या है, कोई भी जैसे कोई भी जो है यहाँ पे एक तो रेगुलेशन बहुत लीस्ट है इंडिया में। लीस्ट से मतलब क्या है कि कोई भी यहाँ पे जो है डॉक्टर बन सकता है, कोई भी यहाँ पे डॉक्टर का क्लिनिक खोल सकता है, ठीक है। यहाँ पे जो है कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा जो प्रोफेशनल जैसे for example doctors already hospitals में है, वो खुद का हॉस्पिटल चलाते हैं, that means वहाँ पर कोई भी उनकी जो है एथिकल जैसी चीज़ें नहीं हैं, ठीक है। या फिर जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, जैसे आपको पता होगा जजेस के साथ भी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है। जैसे कोई अगर केस है और वो केस उस जजेस का जिस जज के बेंच में गया है, अगर उसी के ही रिलेटिव हुआ है तो जज को उस केस से हट जाना चाहिए, ठीक है। तो सेम चीज़ जो है आप ऐसे ही यहाँ पे जो है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, जैसे आपका अगर कोई आपका जो हॉस्पिटल, जैसे आप हॉस्पिटल गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हो तो आपके पास कोई राइट्स नहीं बनता कि आपके पास प्राइवेट क्लिनिक्स हो, ठीक है। आप उल्टा पीछे से जो है पीछे के दरवाजे से जो है अपना प्राइवेट क्लिनिक चलाते हो, तो यहाँ पे थोड़ा टाइम, फिर यहाँ पे थोड़ा टाइम, और यहाँ के पेशेंट्स को लोग क्या करते हैं, यहाँ पे कई बार क्या होता है मैनिपुलेट किया जाता है कि आप यहाँ से सर्विस ना लेकर, लेकिन पेशेंट आए गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आए, लेकिन डॉक्टर कुछ कुछ स्पेशलिस्ट क्या करते हैं, उनके जो दलाल वगैरह होते हैं, मीडिएटर्स होते हैं, वो लोग क्या करते हैं इन पेशेंट से बात करके कि आप गवर्नमेंट के जो डॉक्टर हैं उनकी प्राइवेट पब्लिक क्लिनिक होता है उन पे जाइए, वहाँ पे आपको अलग स्पेशल जो है सेवा दी जाएगी। तो काइंड ऑफ चीज़ें जो हैं ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ही तो है। तो आप जो पेशेंट्स गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में आए उनको आप कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करके अपने प्राइवेट्स पे इंडल्ज करवा रहे हो। तो इस तरीके से चीज़ें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली, बहुत ज़्यादा प्राइवेट ओरिएंटेड हो जाती है, जिसमें लोग जा भी रहे हैं, क्योंकि देखिए हेल्थ जान से बढ़ के कोई भी चीज़ नहीं है। तो राइटर बार बार यहाँ यही क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि जो चीज़ गवर्नमेंट को करना चाहिए वो एक प्राइवेट प्लेयर्स कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा एक ड्रॉबैक है, ड्रॉबैक है इंडियन के हेल्थ सेक्टर में, ठीक है। तो राइटर अगर हम बात करते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ की, तो राइटर कह रहे हैं देखिए ये बहुत बड़ा एम्बेरसिंग हो जाता है पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए, क्योंकि पब्लिक सेक्टर्स में इन्हें जितना इन्वेस्टमेंट करना चाहिए नहीं किया। क्यों? क्योंकि ये लोग जो है राइटर यहाँ क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि इलेक्ट्रल डिविडेंड पे होते हैं कि कि देखिए मतलब यानी वही है कि पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स किसमें वो अपने वोटिंग का फ़ायदा देखते हैं, जिसमें वोट ज़्यादा होंगे उस सेक्टर पे वो लोग बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर इसी चीज़ का क्रिटिसाइज़ करते कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं अब जैसे फॉर एग्जांपल पहले देखिए कि आरोग्यश्री जैसे स्कीम्स जो है आंध्र प्रदेश या राजीव गांधी जीवनदाय आरोग्य योजना जैसी चीज़ें चल रही थी महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश में, ये अपने अपने स्टेट लेवल पर लोगों को जो स्पेशली जो पुअर लोग हैं उनको जो है स्कीम्स के थ्रू जो है हेल्थ फैसिलिटीज़ दी जा रही थी। लेकिन लेटर ऑन इसको जो है फ्लैगशिप स्कीम बना दिया किसका, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत, ठीक है। लेकिन उसमें राइटर कह रहे हैं कि जितना मिलना चाहिए उतना नहीं मिल रहा, लेकिन इसमें भी जो है प्राइवेट हेल्थ सेक्टर जो है वो ज़्यादा, उनकी ही ज़्यादा डिमांड हो रही है। क्यों? क्योंकि आपने, आपको भी पता होगा कि प्राइवेट सेक्टर की डिमांड इसलिए हो रही है क्योंकि क्वालिटी है, क्वालिटी है, वहाँ पे जो ट्रीटमेंट्स हैं, वहाँ पे जो क्योर है वो अच्छी है, लेकिन उसकी जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो राइटर यही कह रहे हैं। और इन्हीं सब चीज़ों के लिए जो है, ऐसा नहीं है कि इन पे कभी स्टॉप करने के लिए एक्शंस नहीं उठाए गए हैं, इन्हीं चीज़ों पे ध्यान या कॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए ना राइटर बता रहे हैं कि क्लिनिकल एस्टैब्लिशमेंट एक्ट 2010 भी आया था, जिसमें इसका मेन काम क्या था कि कोई भी अगर प्राइवेट प्लेयर्स जो है अपना अगर इंस्टीट्यूट खोल रहा है, एस्टैब्लिश कर रहा है, तो उसके मिनिमम स्टैंडर्ड्स क्या होने चाहिए, रैशनल कॉस्ट क्या होना चाहिए कि अगर आप कोई क्लिनिक खोल भी रहे हो तो वो किस बेसिस पे होना चाहिए, आपके पास लाइसेंस है या नहीं है। तो इन सब चीज़ों के लिए ही ये चीज़ शुरू करी गई थी। लेकिन राइटर बता रहे हैं बहुत सारे स्टेट्स ने तो अभी तक इस, इस एक्ट को अप्लाई ही नहीं किया है, ठीक है। तो इसी वजह से जो है ये काफ़ी ज़्यादा जो है गैप आ जाता है हमारे हेल्थ केयर सेक्टर में। एक मिनट, हाँ, अ, इसके अलावा राइटर बता रहे हैं कि देखिए अगर आप एक ये सोचते हैं कि प्राइवेट हेल्थ केयर को जो है सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी पे जो है अपनी कॉस्ट को कम कर देना चाहिए, तो it is a naive thing होगा, मतलब एक बेवकूफ़ी वाली थॉट है। क्योंकि अगर आप जैसे कोविड जैसी सिचुएशंस में भी देखोगे जहाँ पे सिवियर कंडीशंस थी, वहाँ पे भी ये लोग जो है कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाईली कॉस्ट देकर ही हेल्थ प्रोवाइड करा रहे थे, ठीक है, अनफेयर था। जो चीज़ राइटर कह रहे हैं, जो चीज़ आपकी गवर्नमेंट को देना चाहिए था सब्सिडीज़, लेकिन वो ये दे रहे थे प्राइवेट सेक्टर्स, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हेल्थ केयर राइटर इसके अलावा ये, ये भी बता रहे हैं कि देखिए इवन जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं इन्हें भी सब्सिडीज़ मिलती है, ठीक है, किसके द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा, और वो भी कौन सी मनी, पब्लिक मनी से। तो यहाँ राइटर यही बता रहे हैं कि जो चीज़ गवर्नमेंट को अपने ही सेक्टर्स में लगाना चाहिए, लेकिन वो चीज़ जो है प्राइवेट के थ्रू किया जा रहा है, ठीक है। तो सेम चीज़ जो है वही है कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एंटरप्रेन्योर वाली जैसी चीज़ें आती हैं, फ़ायदा वाला है सब कुछ, ठीक। हाँ, इसके अलावा यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे राइटर ही बता रहे हैं कि देखिए अब जो है कोर्ट ने इस चीज़ को उठाया है, कोर्ट ने फटकार लगाई है, तो राइटर कह रहे हैं कि अब कोर्ट जो है मेनली अफोर्डेबल हेल्थ केयर की या फिर उसके ऊपर कैप लगाने की कितना जो है आप खर्च लगा सकते हो, कितना कॉस्ट होना चाहिए, इन सब चीज़ों पर बात चल रही है। लेकिन राइटर बता रहे हैं कि ये एडिक्वेट नहीं है, क्योंकि हमारे इंडिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है, फंडामेंटल इशू पता है क्या है कि इंडिया के जो हेल्थ सेक्टर में जो फंडिंग है गवर्नमेंट के द्वारा वो लोएस्ट है, ठीक है। हाँ, अगर आप जैसे अभी अगर देखोगे कि हमारे इंडिया में आई थिंक टू परसेंट के आसपास या इससे भी कम ही जो है बजट अलोकेट किया जाता है हेल्थ केयर के लिए। इवन बहुत सारी कंट्रीज़ चाइना वगैरह में देखोगे तो छः परसेंट से ज़्यादा है, ठीक है, यूएसए चाइना इन वगैरह में देखोगे गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये बहुत बड़ा एक फंडामेंटल इशू है। तो राइटर यहाँ ये कह रहे हैं कि कोर्ट के द्वारा अगर वो अभी चीज़ों पर ध्यान भी दे रहा है तो लेकिन हमारा जो फंडामेंटल इशूज़ है क्या इसको एड्रेस करेगी कोर्ट, ठीक है। तो अब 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 देखिए अभी भी अभी अभी क्या है, इलेक्शंस का टाइम चल रहा है और न्यू पार्टी आने वाली, नई सरकार होगी। तो राइटर कह रहे हैं कि हमें ये देखना था कि मैनिफेस्टो जो पार्टीज़ निकालती है कि वो कौन इसमें से हेल्थ केयर को कमिट कर रहे हैं, लेकिन ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं साइड किनार करी गई है, ठीक है। तो यहाँ पे पर्सनैलिटी और आइडेंटिटी की बात ज़्यादा चल रही है रेदर देन लोगों के जो क्वेश्चंस हैं, लोगों के जो इश्यूज़ हैं उससे ज़्यादा। तो अब आने वाले टाइम पे पता चलेगा कि ये बैटल कब ख़त्म होगा, ठीक है, लेकिन यही है, तो यही हेल्थ सेक्टर का बता रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट आर्टिकल जो है आपका इंडिया मॉरिशस के बारे में है। देखिए इसमें क्या है, इसमें चीज़ें आप पढ़ोगे इसमें क्लियर नहीं है, लेकिन मैं आपको पूरी बेसिक से बताती हूँ क्या है। देखिए एक कंसेप्ट है हमारा बेस, एक मिनट, हाँ देखिए ये है बेस इरोजन प्रॉफिट शिफ्टिंग है, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल आप मान लीजिए कोई कंपनी है, ठीक है, और इसके ब्रांच है, एक पेरेंट कंपनी है जो मान लीजिए आप इंडिया में है ये, ठीक है, ये इसकी कंपनी इंडिया में है आ, या फिर इंडिया, हाँ चलिए ठीक है इंडिया ले लीजिए, इसकी ब्रांचेज हैं कंपनी, इसके ही सब कंपनी है बी और इसकी कंपनी है, दो तीन कंपनी ऐसी ही हैं, ये एक मेन कंपनी है, ठीक है, एक मेन कंपनी है। अब क्या है, ये कंपनी जैसे ए है, बी और सी, मान लीजिए सी जो है चाइना में है, बी जो है बांग्लादेश में है, ए जो है ऑस्ट्रेलिया में है, मान लीजिए, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए। अब ये क्या करती है, बेस इरोजन में क्या होता क्या है कि अब ये कंपनी क्या है कि है तो ये इंडिया की, लेकिन क्या करती है, अब ये चाइना में है, अब ये आपके बांग्लादेश में और ये ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। तो ये क्या करती है कि इसका जो है इस बी सी कंपनी का सी हेडक्वार्टर तो दिखा देगा चाइना, लेकिन ये अपना सेल प्रोडक्ट कहीं और करेगा, ठीक है। ऐसे बांग्लादेश में ये हेडक्वार्टर दिखा देगा और सेल कहीं और करेगा, तो ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया में अपना हेडक्वार्टर दिखाएगा, कहीं और सेल करेगा। तो इससे क्या हो रहा है कि जब चाइना की कंपनी में ये हेडक्वार्टर दिखाता है तो जहाँ हेडक्वार्टर है वहाँ पर उनको टैक्स भरना पड़ता है लोकल की गवर्नमेंट को, इसको चाइना को भरना पड़ेगा और इसको जो है आ, आपके बांग्लादेश को भरना पड़ेगा और ये इसको ऑस्ट्रेलिया में। लेकिन ये लोग दिखाते हैं कि ना, अब जैसे ये अपना हेडक्वार्टर, जबकि इसका जो टैक्स है इसको, इसका मेन हेड कहाँ है, वो है तीनों का इंडिया में, ठीक है। लेकिन ये क्या दिखाते हैं कि चाइना, बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया में, तो क्या होता है कि इन कंट्रीज़ में क्या आता है, ये दिखाते हैं कि भैया हमारी जो कंपनी है, जैसे चाइना में जो कंपनी है वो दिखाएगी कि इसका, इसके पास जितना भी प्रॉफिट था ना वो शिफ्ट कर देगी मेन इंडिया के अंदर, ठीक है। लेकिन चाइना के वाले गवर्नमेंट को क्या बोलेगी कि नहीं मेरा तो जो कंपनी है वो लॉस में चल रही है, ठीक है, लॉस में चल रही है तो मैं पैसा नहीं दे सकती, आप देख लो। जबकि वो अपना प्रॉफिट कहाँ शिफ्ट कर चुकी है, इंडिया में। ऐसे ही सेम बी कंपनी जो बांग्लादेश में है वो क्या करती है, अपने प्रॉफिट को शिफ्ट कर देगी किसी और कंपनी के थ्रू, कहाँ पे, सीधा इंडिया में, ठीक है, क्योंकि वो इसकी मेन पेरेंटल कंपनी है। लेकिन इसने बांग्लादेश में अपने आप को हेडक्वार्टर यहीं दिखाया कि नहीं ये वाली जो बी कंपनी है इसका मेन ब्रांच ही जो है बांग्लादेश है, तो ये यहाँ के लोकल के गवर्नमेंट को दिखाएगी कि नहीं मेरा जो प्रॉफिट है वो इतना अच्छा नहीं है, तो मैं आपको जो टैक्स आपको देना है वो इतना ही दूंगा अपने प्रॉफिट के हिसाब से, लेकिन प्रॉफिट को ये कम दिखाते हैं। सेम ऐसे ही थर्ड कंपनी ऑस्ट्रेलिया जो ये है दिखाती है कि अपना मेन प्रॉफिट जो है वो सब अपने पेरेंटल कंपनी को भेज चुकी होती है, जो मेन कोर इसका बेनिफिट है। लेकिन गवर्नमेंट वहाँ के ऑस्ट्रेलिया के गवर्नमेंट को क्या बोलेगी कि मैं लॉस में चल रहा हूँ तो मेरे पास जितना प्रॉफिट है उसी का ही मैं टैक्स दूंगा। तो ये क्या होता है कि कहीं ना कहीं इनका जो मेन कोर बेनिफिट है ना, यानी इनका जो प्रॉफिट है, इनके आ, इनके जो प्रॉफिट है, एक मिनट, इन तीनों कंपनी का जो प्रॉफिट है इसको ये इरोड करके कहाँ अपने पेरेंटल कंपनी के ब्रांच में भेज रहे हैं इंडिया में। तो इससे क्या होता है कि जो चाइना, बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया है, इन कंपनी को तो लॉस होगा ना, ठीक है। तो जो आपका चाइना, बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया है, इनकी गवर्नमेंट को तो लॉस होगा क्योंकि इन्होंने अपने हेडक्वार्टर तो यहाँ दिखाया और यहीं पे सारा मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, सब कुछ सेल कर रहे हैं, और ये जबकि अपना फ़ायदा कहाँ भेज रहे हैं, इंडिया के अंदर भेज रहे हैं, ठीक है, इंडिया के अंदर भेज रहे हैं। तो इसी को क्या बोलते हैं, बेस इरोड, इसी को इसी को जो है आपका एक minute, base erode profit shifting बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, आपको ये समझ में आ गया बेस इरोड प्रॉफिट शिफ्टिंग की। That means आपका जो पेरेंट कंपनी कहीं और है और उनकी जो सब ब्रांचेज हैं अलग अलग, लेकिन वो अपने आप को हेड ब्रांच दिखाती है, ये नहीं बताते कि मेरा हेड ब्रांच इंडिया है, वो खुद को ये बोले कि यही हमारी मेन कंपनी है, और अपने प्रॉफिट को अपने मेन में भेज के जिस देश में उसने लगा रखा है वहाँ प्रॉफिट कमाती है। ये ये इंडिया का एग्जाम्पल दिया है, लेकिन ऐसे पूरे देश में, पूरे ग्लोबल में होता है, ठीक है। अब सेम चीज़ क्या होता है कि देखिए, अब इंडिया इंडिया के पास ऐसे ही सेम क्या इस क्या है कि इंडिया और मॉरिशस, हमारे नीचे जो अंडमान सॉरी इंडियन ओशन है वहाँ पे कंट्री है मॉरिशस। अब मॉरिशस के साथ क्या होता है, इंडिया से मॉरिशस के लोग कम से कम I think बारह लाख के आसपास ही इसकी पॉपुलेशन है, बहुत ही छोटा सा आइलैंड है ये, वहाँ से लोग इन्वेस्ट करते हैं इंडिया में, ठीक है। अब इंडिया और मॉरिशस ने ना 1983 के आसपास ना एक ट्रीटी साइन कर रखी थी। क्या साइन कर रखी थी कि भैया मॉरिशस के जो भी लोग हैं ना, अगर वो इंडिया में, जैसे फॉर एग्जाम्पल ऐसा क्या हो रहा था पहले कि जैसे कोई कंपनी, जैसे मॉरिशस की कोई कंपनी है, ठीक है, अगर वो मॉरिशस की है और मॉरिशस जाके अगर वो इंडिया में भी अपना ब्रांच खोलती है तो इसको क्या होता है, यहाँ पे टैक्स देना पड़ता है और मॉरिशस को भी टैक्स देना पड़ता है, तो ये डबल टैक्स हो गया। तो इंडिया और मॉरिशस ने साइन करा ये बोलते हुए कि भैया अगर मॉरिशस की कंपनी है तो कोई बात नहीं, वो क्या करेगी कि वो इंडिया में टैक्स ना देखे, वो अपने घर में ही यानी अपने मॉरिशस में ही टैक्स दे देगी। तो ये इन बिटवीन जो है इनकी एक साइन थी, एग्रीमेंट था इंडिया और मॉरिशस के बीच में, ठीक है। दैट मीन्स उस कंपनी को डबल टैक्स नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी को ही क्या बोलते हैं, डी ए टी टी बोलते हैं, डबल टैक्स अवॉइड जो है एग्रीमेंट बोलते हैं इसको, ठीक। ये आपको समझ में आ गया। आ, ये हो गया डबल, आ, एक मिनट, हाँ, double tax double tax avoid agreement, ठीक है। किसने साइन किया, इंडिया और मॉरिशस ने। किस चीज़ के लिए कि एक तो देखो बेस इरोजन प्रॉफिट शिफ्टिंग एक अलग कॉन्सेप्ट है, ये है कि इंडिया और मॉरिशस के बीच में जो कंपनीज हैं, एक ही कंपनी जब इंडिया में आ रही है और उसे इंडिया में भी टैक्स देना पड़ रहा है और मॉरिशस में, तो इन दोनों ने साइन कर लिया डी टी ए ए। अब इसका क्या हुआ कि अब देखिए, अब मॉरिशस, ये मॉरिशस है, ठीक है, और ये इंडिया है।
अब इंडिया मॉरिशस में जो कंपनीज थी, यहाँ के लोगों के द्वारा बनाई हुई कंपनी वो तो कर ही रही थी ट्रेड, ठीक है, और टैक्स मॉरिशस में दे रही थी। लेकिन मॉरिशस के अलावा और भी बाहर के वर्ल्ड की जितने भी और कंट्रीज़ थी, चाइना हो, चाहे वो आपका ऑस्ट्रेलिया हो या यूएस की कोई कंपनी हो या यूरोप की कंपनी हो, वो लोग क्या कर रहे थे, वो मॉरिशस में अपना हेडक्वार्टर बना रहे थे। हेडक्वार्टर बनाकर वो एज अ मॉरिशस की कंपनी अपने आप को दिखा रहे थे और वो क्या कर रहे थे, इंडिया में इन्वेस्ट कर रहे थे शेयर मार्केट्स में। अब इंडिया देखेगा कि भैया फलाना एक कंपनी है, कहाँ से है, मॉरिशस से है, तो यहाँ पे अब इनको टैक्स देना नहीं पड़ेगा, सीधे मॉरिशस को दे देंगे। लेकिन वो एक्चुअल में मॉरिशस को भी नहीं देते थे, है ना, क्योंकि मॉरिशस में क्या करते थे वो लोग, मॉरिशस में ये बोलते थे कि भैया हमारी जो कंपनी है इसका जो मेन, अब जैसे मान लीजिए कोई एच कंपनी है, अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, यूएस में है। अब ये अपना सारा प्रॉफिट यूएस को शेयर कर देते थे और मॉरिशस को दिखाते थे कि हम, हमारा हेडक्वार्टर मॉरिशस में तो है लेकिन हम लॉस में हैं, आप खुद देख लो ना। तो इससे क्या हुआ कि अब इससे क्या हुआ कि ना तो इन्होंने इंडिया को दिया पैसा, क्योंकि इंडिया और मॉरिशस के बीच में तो साइन हो रखा था कि डबल टैक्सेशन अवॉइड करना है ताकि मॉरिशस के लोग की जो कंपनी है वो इंडिया में आके इन्वेस्ट करे। लेकिन इस चीज़ का फ़ायदा बाहर के लोगों ने उठाया और अदर कंट्रीज़ के लोगों ने, ठीक है। और उन लोगों ने मॉरिशस को भी क्या पागल बनाया, ये बोलते हुए कि भैया हमारा तो जो है लॉस है, बेस इरोजन करके, बेस जो है इरोड करके, बेस इरोड किस चीज़ का, प्रॉफिट शिफ्टिंग का, बेस इरोड प्रॉफिट शिफ्टिंग करके इन्होंने कहा कि हमारी जो, इन्होंने हेडक्वार्टर को बोला कि नहीं हमारा ये हेडक्वार्टर है, और जबकि ये अपना कॉस्ट जो है यूएस भेज के, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक फ्रॉड चल रहा था, ये गेम ग्लोबली, ठीक है। इस पे इससे पहले भी जो है एक्शंस उठाए गए। तो अब क्या है, अब न्यूज़ में क्या है, ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया I think, ठीक। अब क्या है कि भैया इंडिया और मॉरिशस ने ट्रीटी साइन करी है, वापस अमेंडमेंट किया है। जो इनकी ट्रीटी थी ना डी टी ए ए, तो इन्होंने ये अमेंड कर दिया कि पहले ये था कि डबल टैक्सेशन अवॉइड की, ताकि मॉरिशस के लोगों को डबल टैक्स ना करना पड़े, इसीलिए ये एग्रीमेंट लेके आए थे। अब इंडिया ने ये बोला कि भैया सीधी बात है, अब मॉरिशस की तरफ से जो भी कंपनी आएगी इंडिया में इन्वेस्ट करने के लिए, उसे बताना होगा कि वो इंडिया में क्यों इन्वेस्ट कर रही है, कोई भी शेयर मार्केट्स में इन्वेस्ट कर रही है, किसी में भी इन्वेस्ट कर रही है, तो उसे बताना होगा कि वो क्यों कर रही है। क्योंकि पहले तो ये था कि मॉरिशस की कोई भी कंपनी जब इंडिया आती थी तो वो बोलती थी कि टैक्स बचाने के लिए सीधा सीधा बोलती थी कि हाँ हमें टैक्स जो है सेव करना है, तो कोई इशू नहीं है क्योंकि इंडिया और मॉरिशस के बीच में साइन हो रखा था। लेकिन अब इंडिया ने बोल दिया कि आपको बताना होगा कि क्यों कर रहे हो आप इन्वेस्ट, अगर आप अपने टैक्स को बचाने के लिए तो अवेलेबल, तो फिर ये आप इन्वेस्ट अब नहीं कर सकते हो। तो इससे क्या हुआ, ये अमेंडमेंट से क्या हुआ, अभी फ्राइडे को ये अमेंडमेंट हुआ है, इससे भौचाल मच गया शेयर मार्केट्स में। और शेयर मार्केट्स में क्या हुआ, कम से कम वन बिलियन के आसपास जो है लोगों ने पैसा निकाले इंडियन शेयर मार्केट से, और कहाँ से थी वो सारी कंपनियाँ, मॉरिशस से थी, ठीक है। तो इसी वजह से जो है राइटर यहाँ ये बताना चाह रही हैं कि इंडिया और मॉरिशस की जो ये ट्रीटी हुई है ना, ये कहीं ना कहीं इंडिया के जो एफ डी आई आने वाली जो इन्वेस्टमेंट आता है, क्योंकि नो डाउट भले वो यूएसए से आ रही हो चाहे वो कहीं से भी आ रही हो, तो इंडिया में तो इन्वेस्ट हो रहा है ना। वो बात अलग है कि उस इन्वेस्टमेंट से जो प्रॉफिट वो कंपनी निकालती है उसका टैक्स वो इंडिया को नहीं भर रही और ना ही वो मॉरिशस को भर रही है, क्योंकि इंडिया और मॉरिशस के बीच में तो ट्रीटी थी और मॉरिशस को भी इन्होंने पागल बनाया बेस इरोजन के तहत कि भैया हम तो लॉस में हैं, क्योंकि इन्होंने अपने हेड क्वार्टर को हेड क्वार्टर ना बताते हुए अपने आप को हेड क्वार्टर कंपनी बना लिया है ना, जबकि वो पेरेंटल कंपनी दूसरी है, उनका हेड तो कहीं और है, और खुद को हेड बताते हुए इसने मॉरिशस को भी बोल दिया कि और अपना सारा बेनिफिट ऑलरेडी अपने हेड को भेज दिया और बोला कि मेरे पास तो कम पैसे हैं, है ना। तो दोनों ही कंपनीज को, दोनों ही कंट्रीज़ को इन्होंने पागल बनाया है। तो इसी चीज़ पे राइटर ये बोल रहे हैं कि इस तरह के अमेंडमेंट जो है स्पेशली ओईसीडी कंपनीज ने भी, कंट्रीज़ ने भी इस चीज़ पे रेज जो है वॉइस रेज करा, ठीक है, ट्रीटीज़ लाने के लिए। तो यही चीज़ है इसमें मेनली। अब देखिए, हाँ, इसमें जो मैंने बताया था ना आपको कि आ, इंडिया ने बोला कि अब जो मॉरिशस का डीएटीटी जो एग्रीमेंट है उसमें आपको प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट क्लियर करना पड़ेगा। प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट यानी आप क्यों इन्वेस्ट कर रहे हो इंडिया में, अगर आप टैक्स कम करने के लिए कर रहे हो तो अब नहीं होगा, लेकिन इसके अलावा अगर कोई ऑप्शन है आपके पास और कोई रीज़न है तो आपको पर्पस बताना होगा, ठीक है। इस चीज़ को इन्फेसाइज कर दिया है वो इंडिया और मॉरिशस ने। तो यहाँ पे एक डेटा बता रही है कि राइटर कि देखिए अगर आप 2021 के कंपैरेटिवली देखो, 2021 और 2022 के बीच में अगर देखोगे ना, मॉरिशस से इंडिया में आने वाले एफडीआई, एफडीआई क्या होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यानी जो आपके शेयर मार्केट्स में देखिए एक होता है एफपीआई, एक होता है एफडीआई, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट और एफडीआई। इसमें फ़र्क क्या होता है, ग्रीन और ब्राउन फील्ड का होता है। एफडीआई सीधा ग्रीन फील्ड में होता है। ग्रीन फील्ड यानी कोई नया, जैसे नया बिजनेस होगा कि उसके नया ऑफिस हो गया, नया ब्रांच हो गया, सब कुछ नया होगा, वो ग्रीन फील्ड है, उसमें इन्वेस्टमेंट आपका एफडीआई होता है। एफपीआई क्या होता है, ब्राउन फील्ड में होता है। ब्राउन फील्ड मतलब ऑलरेडी वो बिजनेस चल रहा है, जैसे मान लीजिए कोई बिजनेस है, तेल का बिजनेस है, वो चल रहा है, वो किसी कंपनी का वो बेच रहा है, ठीक है, तो उसको कोई और कंपनी आके खरीदे बाहर की, तो उसको FPI portfolio, foreign portfolio investment बोलते हैं। ये ब्राउन फील्ड में होता है, ठीक है, यानी सेकेंडरी तरफ से इन्वेस्टमेंट हो रहा है, है ना। तो अगर हम एफडीआई की बात करें, उसका कम से कम 16% सीधा सीधा कहाँ से आ रहा था, मॉरिशस से 21-22 में। तो राइटर वही कह रहे हैं कि इन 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 सारे जो अमेंडमेंट्स हैं, इससे क्या होता है कि कहीं ना कहीं इसका जो है इम्पैक्ट पड़ सकता है, स्पेशली जो आपका ये पीपीटी प्रिंसिपल पर्पस टैक्स है इसके बारे में। तो यही चीज़ जो है घुमा फिरा के इन्होंने बोला है, और आने वाले टाइम पे जो है आपका टैक्स जो से आने वाला जो कॉर्पोरेट टैक्स है वो भी बिलो हो सकता है, ठीक है। तो ओवरऑल स्टोरी यही है, लेकिन इसमें बहुत चीज़ें इन्होंने नहीं बताई है राइटर ने, ठीक है, इसीलिए मैंने आपको जो है बेसिक से बता दिया कि आ, क्या है बेस इरोजन शिफ्ट क्या है आपका, ठीक है। बेस इरोजन इस पर क्वेश्चन भी आ चुका है, आप देखिएगा, यूपीएससी ने पूछा है। और इसके अलावा इंडिया मॉरिशस के बीच में जो डीएटीटी ट्रीटी है वो क्या, ये भी कॉन्सेप्ट बता दिया आपको मैंने, ठीक है। तो आई होप आपको ये आर्टिकल समझ में आ गया होगा। तो हम नेक्स्ट चलते हैं, लेकिन मैं अभी आप इसको बंद कर रही हूँ, एक दूसरा वीडियो रिकॉर्ड करके मैं देती हूँ आपको, ठीक है, कंटिन्यू। हाँ, तो ये आर्टिकल का आज का पार्ट टू है जिसमें आइडिया पेज पे है। तो देखिए इसमें ये दोनों ही आर्टिकल, एक तो चलो क्लाइमेट पे तो थोड़ा सा डेटा है, लेकिन ये जो आर्टिकल है इधर वाला, ये पैरेट वाला, कैच पैरेट का, इसमें मैं बता देती हूँ आपको, लेकिन आ, मतलब थोड़ा लॉजिकल साउंड नहीं करता, खैर देखते हैं।
देखिए इसमें क्या है, अभी आपको पता होगा कि हमने कितने बहुत सारे आर्टिकल जो हैं क्लाइमेट्स के बारे में पढ़ा था कि क्लाइमेट्स किस तरीके से इम्पैक्ट करिए, लेकिन इसमें से जो है सेम ही चीज़ राइटर रिपीट करें, लेकिन एक थोड़ा सा जो है सेगमेंट एक अलग लगा मुझे। इसमें यह है कि देखिए इन्होंने चिल्ड्रंस के ऊपर बताया है कि यूनिसेफ ने अभी एक डेटा निकाला था 2023 में, इन्होंने कहा कि 76% ऑफ साउथ एशियंस के जो लोग हैं, जो मतलब साउथ एशियंस के जो हैं पीपल हैं, वो उसमें से स्पेशली जो चिल्ड्रन हैं उन्हें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा है ये जो टेम्परेचर एक्सीड करा है पिछले एक साल में 35 डिग्री से ज़्यादा, ठीक है। और स्पेशली अगर 18 एज से अंडर के एज में देखोगे तो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ है और चार बच्चों में से साउथ एशिया में से तीन बच्चों को सबसे ज़्यादा एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर फेस करना पड़ रहा है, ठीक है। और तीन में से एक बच्चे को बत्तीस परसेंट ग्लोबली जो है फेस करना पड़ रहा है टेम्परेचर का। और सबसे ज़्यादा अमाउंट कहाँ है, साउथ एशियन कंट्रीज़ है, that means हम जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल ये सब आते हैं, ये साउथ एशियन कंट्रीज़ में है, ठीक है। तो ये एक डेटा हम लिख सकते हैं वल्नरेबल सेक्शंस में कि क्लाइमेट्स का इम्पैक्ट एक सेगमेंट चिल्ड्रंस पे कितना इम्पैक्ट पड़ रहा है, और ये यूनिसेफ का डेटा है, ठीक है। सेवेंटी सिक्स परसेंट जो है चिल्ड्रंस स्पेशली साउथ एशिया से हैं जिन पर टेम्परेचर का इम्पैक्ट पड़ रहा है। इसके अलावा जो आपके यही हैं कि क्या क्या रीजंस हैं, जैसे सीज़न, फेस्टिवल्स, ये सब चीज़ें भी आपकी जो है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से इम्पैक्ट हो रही हैं, ठीक है। तो ये फ्लड्स वगैरह बताना नॉर्मल है ये सब चीज़ें। तो यही थी एक अलग से डेटा। इसके अलावा इधर से एक आर्टिकल देख लेते हैं, इसमें क्या है देखिए <clears throat> एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मिस्टर गौरव वल्लभ जो है ये एक्चुअली कांग्रेस के थे, इन्होंने पार्टी चेंज करी है, ठीक है। तो इसलिए क्या हो रहा है कि अभी इन्होंने पूरी तरीके से, मतलब जैसे हम आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट ने भी है ना, जैसे सीबीआई है, ठीक है, स्पेशली सीबीआई की अगर हम बात करें तो सीबीआई को सुप्रीम कोर्ट ने बहुत पहले क्या बोला कि सीबीआई जो है ना ये सरकार के पिंजरे में बंद तोता है, पैरट है, ये कैज पैरट है, ठीक है। तो पैरट क्या करता है, जो मालिक बोलता है वही करता है, तो सेम सीबीआई भी वही करती है जो मालिक यानी गवर्नमेंट के अंडर में चलती है, ठीक है। तो उसी के उसी की बात सुनता है। ये जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने भी क्रिटिसाइज़ किया था इस चीज़ को, ठीक है, सीधे सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला। तो यहाँ पे जो है मिस्टर गौरव वल्लभ क्या है, इसी चीज़ को अभी आए दिन आपने देखा होगा कि आपके सीबीआई और ईडी जो है काफ़ी न्यूज़ में रहती हैं, तो यहाँ पे गौरव वल्लभ जी जो है सपोर्ट में बोल रहे हैं। हम ऑल्दो इसको डेटा लिख नहीं सकते, लेकिन एक दो पॉइंट हैं जहाँ हम डेटा के बेसिस पे बता सकते हैं। जैसे इन्होंने कहा कि सीबीआई और इन्फोर्समेंट डायरेक्टर पे जो आपका इन्वेस्टिगेशन या एलिगेशन लगता है लोगों के द्वारा कि ये सरकार के द्वारा बताए हुए एलिगेशन उस पर चलते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इन्होंने ये बात बताई है कि अगर पिछले 11 साल से आप देखोगे तो टोटल दस हज़ार छः सौ बाईस प्रिलिमिनरी जो इंक्वायरीज़ हुई है ना, उसमें से शायद एक से डेढ़ परसेंट केसेज ही हैं जो पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस्ड हैं, ठीक है। मतलब केसेस हैं लेकिन वन एक से डेढ़ परसेंट ही इन्फ्लुएंस्ड है जो पॉलिटिकली प्रेशर से उन केसेस को लगाया गया है। बाकी रेस्ट ऑफ केसेस जो हैं सीबीआई के द्वारा लीगली जो है उनके रेगुलेशंस के बेसिस पे इंक्वायरी की जा रही है, ठीक है, ये कहना है। इसके अलावा जो इनका कहना है कि हाई प्रोफाइल केसेस जो हैं स्पेशली ये बोला जाता है कि पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया जाता है सीबीआई को, लेकिन यहाँ ये कह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत कम केसेस हैं, जबकि सीबीआई के खुद के कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स हैं, खुद के जो हैं।
उनके ऑपरेशंस होते हैं उनके खुद की जुडिशरी के हिसाब से, उनके लॉज के अकॉर्डिंग ही ये काम करता है, ठीक। इसके अलावा जो है ईडी है, इन्होंने कहा कि जैसे ईडी पे भी चार्जेस लगते हैं कि ये इकोनॉमिकली, देखिए ईडी का काम क्या है, ये इकोनॉमिक से रिलेटेड जो भी क्राइम्स होती हैं उन पे काम करता है, और इस पे भी क्राइम लगता है कि ये पॉलिटिकली ड्रिवन इन्वेस्टिगेशन करते हैं, ठीक है। तो लेकिन इन्होंने बोला है कि अगर आप बात करोगे पिछले कुछ टाइम से 6260 preventing of money laundering PML cases आए हैं, उसमें से 149 केसेज ही हैं जो पॉलिटिकली हैं, ठीक है। रेस्ट ऑफ केसेस जो हैं वो नॉर्मल केसेस हैं, उनके द्वारा सीधा एक्शन उठाया गया, और ये सारे केसेस जो हैं कम से कम सत्ताईस हज़ार करोड़ तक का वर्थ रखता है, ठीक है। तो इसके साथ साथ जो है इन्होंने बोला है कि अगर इनका जो प्रोसीजर्स अगर आप देखोगे, ईडी का भी जो प्रोसीजर है इनके ब्यूरोक्रेट हाई प्रोफाइल आइडेंटिफिकेशन के बेसिस पे चलता है, जो कि कम से कम सिक्सटीन थाउजेंड करोड़ का वर्थ है। दैट मीन्स ये कहीं ना कहीं जो है सपोर्ट कर रहे हैं इन ऑर्गेनाइजेशंस को। लेकिन हाँ, हम अगर हमारे पास ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, देखिए सच्चाई क्या है वो आपको भी पता है, ठीक है, आप पढ़े लिखे हैं, मैं भी आर्टिकल्स देखती हूँ, न्यूज़ देखते हैं, हम लोग भी दिन भर चीज़ें दिखती हैं, खैर। लेकिन हमें अपने एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से हमें लेना है तो हम जो है कभी सीबीआई इनके सपोर्ट में ये आर्टिकल, ये जो पॉइंट है, ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस जो है, है लेकिन इतना नहीं है, हम इस फ्रेम में जो है हम बता सकते हैं ये, ठीक है। आ, ये डेटा हम थोड़ा बहुत यूज़ कर सकते हैं। सेम इन्होंने यहाँ पे ये भी बात बोली है, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे अगर आप जुडिशरी को भी अगर क्रिटिसाइज़ करते हो, जैसे बहुत लोग बोलते हैं कि जुडिशरी, जैसे बहुत सारे आर्टिकल्स हमने देखे कि जुडिशरी कई बार सो रही होती है, है ना, लेट ही वो जो है डिसीजंस देती है। जैसे इलेक्ट्रल बॉन्ड का जब हमने डिस्कस किया था तो बहुत सारे आर्टिकल ऐसे थे कि इलेक्ट्रल बॉन्ड से अचानक से जो है कॉन्स्टिट्यूशन का जगना, यानी सुप्रीम कोर्ट का जगना जो है खुशी तो देती है, लेकिन कहीं ना कहीं ना कभी सरप्राइज़ भी है कि अचानक से ही ये उठता है कि ले, है ना। तो काइंड ऑफ टॉन्ट वाली जो बात है, तो राइटर कह रहे हैं, ये जो है मिस्टर गौरव वल्लभ कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, ये डेमोक्रेटिक फाइबर को बचाती है, फैब्रिक को बचाती है, फंडामेंटल काम है इसका, ऐसा नहीं है कि ये कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस्ड होकर काम करती हैं, ठीक है। तो यही सेम बता रहे हैं, और इसके साथ साथ जो है एक पॉलिटिकली बता रहे हैं, क्योंकि देखिए इन्होंने कुछ ही रिसेंट टाइम पे पॉलिटिकल पार्टी चेंज करी है, अभी वो भी अप्रैल में चेंज करी है, इसी मंथ के स्टार्टिंग में। तो इन्होंने कहा कि देखिए अगर और कोई इंसान अभी अपनी पॉलिटिकल पार्टी चेंज करता है तो उसके भी रीजंस होते हैं और कुछ रीज़न कंसिडरेशंस होते हैं, ठीक है। और आप जो है किसी भी, जैसे इनका मेन कहना ये है कि अगर पॉलिटिकल कोई पार्टी चेंज भी कर रहा है तो दैट मीन्स वो जिस पार्टी में है उसका कोई मोटिव नहीं है, और जिस पार्टी को वो ज्वाइन कर रहे हैं वहाँ पे मोटिव है, इसलिए उन्होंने ज्वाइन किया है, ठीक है। तो खैर ये हमारे मतलब का नहीं है, तो इन्होंने वही एक सपोर्टिव में बोला है, लेकिन मेरे हिसाब से एग्जाम पर्सपेक्टिव से सिर्फ आपको ये दो ही जो है पॉइंट ईडी का और जो सीबीआई का वो दिखा, बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल पर चलते हैं।
देखिए एक्सप्लेनेशन पेज पे इस साइड लेफ्ट साइड में एक लामा थ्री करके है। क्या है ये लामा? देखिए अभी मेटा कंपनी जो है आपकी, जिसके अंडर में फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप सब कुछ आता है मेटा, इन्होंने लास्ट वीक जो है latest large language model artificial intelligence का जो है लॉन्च किया है। ये काम क्या करता है, ये एआई के अंदर जो बातें करते हैं, जैसे इंसान की तरह बोलना, इंसान की जो भी लैंग्वेज है, ह्यूमन लैंग्वेज जितनी भी हैं अलग अलग, उन सबका टेक्स्ट जो है प्रिपेयर करता है ये, ठीक है, लैंग्वेज का है ये, ठीक है। तो इसी को जो है लार्ज लैंग्वेज मॉडल जो है इसको लॉन्च किया है, इसको लामा थ्री बोलते हैं, ठीक। इन्होंने बोला है कि आने वाले टाइम पे जो है ये फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप इन सब पे जो है लॉन्च हो जाएगा, ठीक। और इसी के बारे में है, इन्होंने लास्ट फरवरी 2023 से ये लॉन्च हो गया था। और यहाँ पे थोड़ी इसकी कैपेसिटी है क्या है, बाकी ये टेक्निकल है कि ये कितनी जीबी का है, कितना कुछ है, ये हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से कुछ इतना नहीं है, लेकिन आपको वर्ड से पता होना चाहिए कि लामा थ्री क्या है, ये न्यूज़ में था, ठीक। तो इसके अलावा नेक्स्ट आर्टिकल है प्लास्टिक ट्रीटी के बारे में। अभी क्या है, ग्लोबल में ओटावा जो कनाडा है वहाँ पे जो है अभी कुछ मीटिंग्स होने वाली हैं, किसमें, पोल्यूशन, प्लास्टिक पोल्यूशंस के रिगार्डिंग, ठीक। जैसे राइटर बता रहे हैं कि इसमें देखिए, इससे पहले क्या है कि 2015 में पेरिस एग्रीमेंट हुआ था, जिसमें एक सौ पचानवे, वन नाइन्टी फाइव पार्टीज़ ने पार्टिसिपेट करके बोला था कि हम जो है आने वाले टाइम पे 1.5 डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर को हम रिड्यूस करेंगे, ठीक है। तो अब जो है उसी चीज़ को लेते हुए और इसके साथ साथ जो है यूएन इन्वायरमेंट असेंबली हुई थी 2022 में, इन्होंने कहा था कि 2024 तक ना हम बीट द प्लास्टिक पोल्यूशंस के लिए जो है एग्रीमेंट करेंगे। तो 2024 आ गया, इसीलिए ये काम शुरू कर रहे हैं, ठीक। और इन्होंने कहा है कि इसमें काम क्या होगा, हम एंटायर लाइफ साइकिल पे बात करेंगे, इस पे क्या कि कहाँ प्रोड्यूस होता है प्लास्टिक, कैसे प्रोड्यूस होता है और कैसे यूज़ किया जाता है और उसको कैसे डिस्पोज करना है। अगर जहाँ अगर इन्हें लगा कि इन तीनों देखिए इन तीन स्टेज पर ये फोकस करेंगे, कहाँ होता है, कैसे यूज़ होता है, कैसे डिस्पोज करना है। अगर इन्हें लगा कि किसी भी सेक्शंस को कैंसिल करना है या कैप लगाना है इसके प्रोडक्शन पर, तो ये एक्शन उठाएंगे इस पर, इसीलिए ट्रीटी की जा रही है, ठीक है। तो लेकिन राइटर्स में बताया कि बहुत सारे जो मेनली पेट्रोकेमिकल से प्लास्टिक बनाने वाली कंट्रीज़ हैं, जैसे सऊदी अरेबिया है, ईरान है, चाइना है, वो काफ़ी ज़्यादा जो है ओपोजिशन मेंशन कर रहे हैं इसके ऊपर, ठीक है। Uh, क्योंकि इस पे जो है अब इस पे ट्रीटी शुरू हो गई तो फिर ये बैन भी हो सकता है या कैप लग सकते हैं, प्रोडक्शन लिमिट हो सकती है। तो यहाँ पे जो है जैसे सिक्सटी कंट्रीज़ हैं यूरोपियन यूनियन के साथ, जैसे जापान है और भी कंट्रीज़ हैं जो पोल्यूशन को 2040 तक जो है ख़त्म करना चाहते हैं, स्पेशली प्लास्टिक पोल्यूशंस को, ठीक है। तो इसके साथ साथ जो है इनका मेनली कॉमनली क्या है कि binding provision to restrain, reduce the production and consumption of primary plastic polymer to sustainable levels के लिए, ठीक है। और इन्होंने बोला है कि हमें सिंगल यूज यूज़ प्लास्टिक को स्पेशली जो है फेजिंग आउट करना है, जो सबसे ज़्यादा डेंजर होती है, जो सबसे ज़्यादा केमिकल रिलीज़ करती है, ठीक। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम बात करोगे और ग्रुप्स जो स्पेशली ग्लोबल पार्टनर्स है प्लास्टिक सर्कुलेटरी के द्वारा, स्पेशली America chemical council plastic based एक कंपनी है, जिस स्पेशली उन्होंने बोला है कि देखिए अगर आपको कैप लगाना है ना तो आप ना प्लास्टिक के प्रोडक्शंस के बाद वाले स्टेज से आप लगाइए। अगर आपको कोई भी ट्रीटी अगर साइन करनी है तो उससे पहले कैसे कहाँ कहाँ प्रोडक्शन हो रहा है, कैसे हो रहा है, इस पर आप जो है ट्रीटी वगैरह अप्लाई ना कीजिए, ऐसे कहना है कुछ कंट्रीज़ का, ठीक है। अब आने वाले टाइम पे देखिए बहुत सारे कंपनीज़ है, 200 कंपनीज़ हैं स्पेशली, जैसे यूनिलीवर है, पेप्सिको है, वॉलमार्ट है, ये ऐसे बिजनेस कंपनी जो प्लास्टिक ट्रिटी के लिए एग्री हैं, जबकि ये लोग भी बहुत ज़्यादा ह्यूजली प्लास्टिक को यूज़ करते हैं, ठीक है। स्पेशली अपने पैकेजिंग वगैरह में बहुत ज़्यादा नेगोशिएशंस में इनका प्लास्टिक यूज़ होता है, लेकिन ये लोग भी रेडी हैं कि प्लास्टिक के रेस्ट्रिक्शंस पे फेज आउट करने पर, रीयूज़ पॉलिसीज़ के लिए या इनके प्रोडक्ट को रीडिज़ाइन करने के लिए, ठीक है, इनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के लिए वेस्टर्न जो है मैनेजमेंट काफ़ी कंट्रीज़ जो है रेडी हैं यहाँ पे, ठीक है। अब आने वाले टाइम पे पता चलेगा एक बड़ा अगर एक्शन उठता है तो, ठीक है। तो एक आर्टिकल ये छोटा है, इसके बाद एक बड़ा आर्टिकल देखते हैं। देखिए इसमें क्या है, इसमें सिंपली है कि कर्नाटक की गवर्नमेंट ने अभी क्या किया, जो हुक्का होता है ना इसको बैन कर दिया कि आप जो है बाहर सर्विस नहीं दे सकते हो। इसका जो रेस्टोरेंट वगैरह में आपको नॉर्मली हुक्का, कई सारे रेस्टोरेंट्स में हुक्का बार में अवेलेबल होता है, तो उस पर जो है बैन कर दिया। तो कर्नाटक हाई कोर्ट पे एक केस गया, तो कर्नाटक हाई कोर्ट ने कहा कि हाँ ये केस पब्लिक के, जनरल पब्लिक के हेल्थ के लिए ये सही है। देखिए इन्होंने इस पर क्या बोला है, जब कोर्ट के पास गया तो कोर्ट ने कहा कि देखिए ये आर्टिकल 47 और 19(1 का प्रोटेक्शन करता है। इसमें क्या है, देखिए आर्टिकल 47 क्या है, आपका डीपीएसपी है, और डीपीएसपी में ये है कि भैया आपका जो है डीपीएसपी कहता है raise the level of nutrition and the standard of living and improve public health, ठीक है। और ये प्रोहिबिट कर सकता है कि अगर कोई भी ऐसा मेडिकल पर्पस, कोई भी ऐसी चीज़ जो ड्रिंक्स और ड्रग्स है जो मेनली इंजरीज है लोगों के लिए, तो स्टेट के फॉर्म में जो भी स्टेट है, that means आपकी जो गवर्नमेंट है वो अंडर इस आर्टिकल के तहत 47 के तहत जो है उस चीज़ को, उस प्रोडक्ट को बैन कर सकती है, ठीक है। तो अब आर्टिकल 47 जो आपका डीपीएसपी 4 है उसके तहत इसने ये काम उठाया है, ठीक है। ये चीज़ किसने एक्सप्लेन किया, कोर्ट ने किया है। और अगर रही बात आपके इन्फोर्समेंट की, तो देखिए यहाँ पे कोर्ट ने भी बोला है कि डीपीएसपी जो होती है ना आपकी जो है ये इन्फोर्सेबल तो नहीं है, ठीक है, नॉट इन्फोर्सेबल है, लेकिन ये गवर्नमेंट की ड्यूटी हो जाती है क्योंकि ये जो है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने लॉज में इनकलकेट करना, डीपीएसपी के हिसाब से जो है लॉज बनाना, ये अकाउंटेबल है टू द पीपल, ठीक है, जो मेनली सोर्स है पावर ऑफ द प्रियम्बल या पावर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो यही हाई कोर्ट ने बोला है कि 47 जो है मेनली क्या करता है, स्पेशली 47 से आपका कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली आर्टिकल 21 जो लाइफ ऑफ डिग्निटी है उसको वो बचाता है, क्योंकि 47 ये बोलता है कि अगर ऐसा कोई भी प्रोडक्ट, ऐसा कोई भी प्रोडक्ट जो हार्मफुल है उसके तहत आप इस पर बैन लगा सकते हो, ठीक है। तो ये आर्टिकल्स की स्टेट की ड्यूटी है। खैर, लेकिन पेटिशनर ने पेटिशनर ने ये अगेंस्ट किया है कि इस पेटिशनर ने ये बोला है, जिसने फाइल केस करा है हाई कोर्ट पे, ये बोला है कि लेकिन गवर्नमेंट ने ना इंसान के सिटीज़न के फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 19(1) जी, जिसमें ये बोलता है प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन और carry on any occupation trade और बिजनेस गारंटीड बाय आर्टिकल 19(1) जी को वायलेट करता है, क्योंकि इसमें से एनी प्रोफेशन में तो हुक्का भी आता है आपका, ठीक है। तो पिटिशनर बोला कि ये गलत है, तो तो सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को क्लियर किया। देखिए ये बात तो सही है कि आप कोई भी जो है बिजनेस कर सकते हो, लेकिन अगर स्टेट को लगता है कि वो सर्टेन जो बिज़नेस आप कर रहे हो वो जो है हेल्थ जो बिज़नेस है या ट्रेड जो है वो भी ऑक्यूपेशन जो भी काम कर रहे हो वो पब्लिक के इंटरेस्ट में ठीक नहीं है ना, अगर इंटरेस्ट ऑफ पब्लिक में ठीक नहीं है तो वो उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगा सकता है। किसने बोला है? ये कोर्ट ने बोला है, ठीक है। तो यही चीज़ जो है आर्टिकल 47 के तहत जो है स्टेट गवर्नमेंट ने जो है नाइनटीन वन जी के तहत राइट ऑफ द सिटीज़न के तहत इस पर जो है बैन कर दिया। और इसमें जो है अब देखिए अगर आप बात करेंगे कि ये जो टोबैको वगैरह में जो है under section 31 cigarette and tobacco product prohibition of advertisement and regulation trade commerce production supply, जिसको एक्ट कोटपा बोलते हैं, इसके तहत ही जो है रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए जाते हैं। 2018 में जो है इसी के तहत ही कोटपा के तहत ही जो है गवर्नमेंट ने ये निकाला था कि आप पब्लिक स्पेस पे जो है स्मोक नहीं कर सकते हो। वो कौन से एक्ट है? कोटपा एक्ट 2003 के तहत है, ठीक है। और सेम चीज़ जो है इसी केस को जस्टिस नागरप्पा ने रूल फोर थ्री के तहत ये बोला जो 2017 में आया था कि कोई भी सर्विस स्पेशली जो स्मोकिंग जैसी चीज़ें हैं उसमें जो है उसको पब्लिकली अलाउ नहीं किया जा सकता, और हुक्का जैसी चीज़ों को जो ये काइंड ऑफ अ स्मोकिंग जैसे ही होती हैं उनको भी जो है इस तरीके से पब्लिक में अलाउ नहीं कर सकते हैं। और इनको एज अ हुक्का, देखिए राइटर ये भी कह रहे हैं कि जैसे कोर्ट ने ये भी मेंशन किया कि हुक्का को क्या है, जिस जिस तरीके से आप होटल्स में फूड और अल्कोहल जैसे देते हो वैसे ही आपको हुक्के का आपने देखा होगा वो एक स्टैंड सा होता है, है ना, मूवीज़ में देखा होगा, खैर पता नहीं कैसा होता होगा ये, तो उसको जो है एज अ मार्केटिंग करके देते हैं। तो राइटर यहाँ पे जो है कोर्ट ने ये चीज़ बोली है कि ये अंडर सर्विस के अंडर में नहीं आ सकता है, तो ये गलत है, ठीक है। तो आप इसको एज अ सर्विस के फॉर्म में सेल आउट नहीं कर सकते हो, तो इसको बैन कर दिया है, ठीक। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। आ, लेकिन अब देखिए नेक्स्ट आर्टिकल जो है health insurance है। आगे नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा health insurance पे। देखिए क्या है, देखिए बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आपको एक बता देती हूँ। देखिए अगर आप अभी कभी भी इंश्योरेंस अगर आपने लिया हो, फैमिली में किसी ने लिया हो, तो आपको पता होगा कि 60 के अंडर में अगर आप इंश्योरेंस लेते हो तो क्या होता है कि जैसे आपने कोई इंश्योरेंस लिया है, ठीक है, आपकी एज मान लीजिए 20, 22, 25 के आसपास है, अभी 60 से कम ही हो आप, तो क्या होता है आपने जैसे एक लाख का इंश्योरेंस लिया, आपने कहा कि मेरा एक लाख का इंश्योरेंस है, कितने साल के लिए, पाँच साल के लिए, और हर साल आप पाँच पाँच हज़ार या छः छः हज़ार जो है सबमिट करोगे पूरे साल में। और तो इसमें क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि अब ये अब पाँच साल तक जो है आपका ये इंश्योरेंस है, आप प्रीमियम भरते रहोगे, इसको प्रीमियम बोलते हैं। और इसमें क्या होता है कि इंश्योरेंस कंपनी पहले से आपसे कुछ डिटेल्स लेती है कि आपके पास पहले से कोई बीमारी तो नहीं है, जैसे आपके पास कोई आ, कफ वगैरह है, या फिर आपको जो है कोई आ, अस्थमा की प्रॉब्लम है, या चश्मा लगाते हो, या कोई ऑलरेडी जैसे हार्ट अटैक है या शुगर है, ऐसा कोई है तो नहीं। अगर बाई चांस मान लीजिए आपको शुगर है, ठीक है, आपको अस्थमा है, तो क्या है प्रीमियम जो कंपनी इंश्योरेंस देती है वो इस हिसाब से क्या करती है, ये कह देती है कि भैया आने वाले तीन साल तक जो है हम हमारे इंश्योरेंस इस इस टैबलेट या इससे रिलेटेड टैबलेट्स को कवर नहीं करेगा। इसके अलावा अगर आप एक्सीडेंट हो जाता है, आपकी तबीयत ख़राब हो जाती है, आपको एडमिट होना है, तो हम इसको कवर करेंगे। ये बात आगे आएगी, मैं बताऊँगी क्यों बता रही हूँ ये सब, ठीक है। लेकिन अब ये यंग के लिए तो अलाउ है, लेकिन अगर आप जब सिक्सटी एज से ज़्यादा के अगर कोई इंसान जो है प्रीमियम लेना चाह रहा है ना, तो उसमें क्या होता है, इंश्योरेंस लेना चाह रहा होता है, तो एक तो ये होता है कि जो आप, मैंने कहा ना महीने में आपको पैसा, साल में एक बार पैसा देना होता है, एक तो वो पैसा बहुत ज़्यादा होता है, उसको प्रीमियम बोलते हैं, पैसा बहुत ज़्यादा होता है साठ से ज़्यादा। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि देखिए एक यंग एक यंग से ज़्यादा ना एक ओल्ड इंसान जो होता है ना वो ज़्यादा बीमार होता है, और वो भी साठ साल के बाद ज़्यादा बीमार होता है। अक्सर खांसी, जुकाम, कुछ हॉस्पिटल में हो गया या डायबिटीज़ हो गया, कुछ अनवांटेड चीज़ें खा ली है ना, ओल्ड एज के लोग ज़्यादा बीमार हो जाते हैं फ्रिक्वेंटली रेदर देन यंग से। उसकी बॉडी यंग है, वो एक्टिविटी करके भी वो रिकवर जल्दी कर लेता है, लेकिन ओल्ड एज में बीमारी बनी रहती है, स्पेशली वो जिनके पास कोई डायबिटीज़ वगैरह या हार्ट डिजीज़ से रिलेटेड कोई हाइपरटेंशन जो प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि साठ साल से ऐसा नहीं प्रीमियम नहीं है, है साठ साल के बाद, लेकिन उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। दूसरी बात, जो कंपनी है ना इंश्योरेंस की, वो ये कह देती है कि हम अगर सौ रुपये खर्च कर रहे हैं तो उसमें से बीस रुपये या तीस रुपये आपको देना पड़ेगा, सत्तर रुपये ही हम देंगे। दैट मीन्स यहाँ जो खर्च है तब भी इंश्योरेंस कराने के बाद भी जो है पेशेंट के पेशेंट को खर्च करना पड़ता है, अपनी तरफ से एक्सपेंडिचर देना पड़ता है। उसमें ये कह देंगे कि जैसे हर कंपनी का अलग अलग होता है, कुछ कंपनी जैसे ये बोल देती है कि हम रूम रेंट एक दिन से ज़्यादा नहीं दे सकते हैं, हम जो है एम्बुलेंस का सर्विस चार्ज इसमें कवर नहीं करते, आपको ही देना पड़ेगा। तो आउट ऑफ पॉकेट बढ़ जाता है सत्तर साल के बाद या साठ साल के बाद से, ठीक है। तो इसमें अभी क्या है, अब बात क्या है, तो अभी गवर्नमेंट स्पेशली बीजेपी ने अपने मैनिफेस्टो में बोला है, स्पेशली किसके द्वारा, जो आपकी insurance regulator, insurance regulatory development authority है इंडिया की, उन्होंने इंश्योरेंस कंपनी को बोला है अब जो है सत्तर साल तक आप, ठीक है, सत्तर साल तक जो है कोई भी हो, सिटीज़न हो, स्टूडेंट हो या सीनियर हो, कोई भी हो, सबको जो है पॉलिसी दी जाएगी, ठीक है, सत्तर साल तक, है ना। ये मैनिफेस्टो में अभी जो है बोला गया है, लेकिन इसमें याद रखिएगा इसमें सिर्फ एज बढ़ाई है, इसमें क्राइटेरिया नहीं बढ़ाई गई है कि कोई भी कंपनी जो है पॉलिसी देती है वो वैसा ही देगी जैसे पैसे पचास साल से पहले या साठ साल से उम्र के कम लोगों को दे रही है, वैसे ही सारी सुविधा सत्तर को भी देगी, ऐसा कुछ भी नहीं बोला है, सिर्फ एज को बढ़ाया गया है यहाँ पे, ठीक है। बाकी क्या है आगे वाले टाइम पे देखते हैं, क्योंकि ये सिर्फ मैनिफेस्टो है, ठीक है। तो राइटर यहाँ बता रहे हैं कि देखिए अब जैसे ये रेगुलेटरी है, स्पेशली I R D I जो है, इन्होंने बोला है कि all type of existing medical conditions, लेकिन उन्होंने बोला है कि इससे इसके अंडर में क्या होगा, जैसे साठ साल के बाद क्या होता है, इंश्योरेंस बहुत सारी बीमारियां कवर नहीं करती है। जैसे अगर किसी को हार्ट डिजीज़ है, डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी कंपनी की आप कौन सी कंपनी का इंश्योरेंस ले रहे हैं। जैसे मान लीजिए हार्ट अटैक, कुछ कंपनीज कवर नहीं करते कि अगर ये अक्सर बीमारी है तो हम इसको कवर नहीं करते हैं, है ना। तो लेकिन उन्होंने बोला कि लेकिन इसमें all type of existing medical conditions को कवर किया जाएगा सत्तर साल में, सत्तर साल की उम्र के बाद, ठीक है। और स्पेशली जो है इनका मेनली इन्होंने बोला है कि क्योंकि देखिए इसका रीज़न क्या है कि आने वाले दो हज़ार पचास तक इंडिया की पॉपुलेशन साठ से ज़्यादा वाले उम्र की ना बीस परसेंट हो जाएगी, यानी बूढ़े लोग ज़्यादा हो जाएंगे। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो है हमें जो है स्पेशली स्पेशली सीनियर सिटीजन्स के लिए हमें जो है हेल्थ कवर वगैरह बढ़ाने की ज़रूरत है, ठीक है। इसके साथ साथ जो है उनके जो हेड है यूनिवर्सल मिस्टर शरद माथुर जो हैं, इन्होंने भी बोला है कि ये स्टेप्स बहुत अच्छा है हेल्थ केयर सर्विस के अंडर में कि आप जो है अपने लव्ड वंस के लिए एक सीरियस मेडिकल कंडीशंस के लिए पहले से ही तैयार रहेंगे, ठीक। अभी देखिए अगर हम बात करें इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा तो पूरे साल मतलब 2024 मार्च तक जो है अभी कम से कम इन्होंने एक साल के अंदर एक लाख करोड़ जो है प्रीमियम मोबिलाइज किया है, इनके पास रजिस्टर्ड हुआ है। उसमें से भी जो है गवर्नमेंट स्कीम साढ़े दस हज़ार है, दस हज़ार करोड़ है जो गवर्नमेंट के द्वारा इंश्योरेंस लिया जाता है। रिटेल कस्टमर जो है कम से कम साढ़े बयालीस करोड़ के आसपास है। ग्रुप पॉलिसीज़ हैं पचपन करोड़ के आसपास ली गई हैं इनसे, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी से ओवरऑल इंडिया के अंदर में, ठीक। तो राइटर बता रहे हैं कि इससे पहले अब नेक्स्ट है कि इससे पहले क्या था भैया, अगर अब आपने सत्तर करा तो इससे पहले क्या है सिर्फ सिक्सटी तक ही था, ठीक है। इंश्योरेंस की जो लिमिट थी वो सिक्सटी तक थी, लेकिन कुछ कंपनियां देती हैं सिक्सटी फाइव के बाद, कुछ कंपनियां बिल्कुल ही बंद कर देती हैं और देती में तो बहुत ही हाई कॉस्ट पे देती हैं, लेकिन इन्होंने अब सिक्सटी फाइव से सेवेंटी कर दिया है इसको, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। और इसके साथ साथ जो है इन्होंने बोला है कि आपका एक मिनट, हाँ, इसके साथ साथ इन्होंने बोली है कि देखिए इसमें प्री इंश्योरेंस चेकअप्स जो है, no cover for pre existing ailments और और भी चीज़ें, जैसे फॉर एग्जांपल सर्टेन एज के लिए बहुत सारी चीज़ें पहले नेग्लेक्ट कर दी जाती थी कि इस इस तरीके से नहीं करेंगे, लेकिन वो सब चीज़ें नहीं हैं। और इसके अलावा जो इनकी जो कवर है, हाँ, यहाँ पे जो मिस्टर सुमित बोहरा है उनका ये कहना है कि क्योंकि देखिए जैसे ही इंसान 25 साल के 50 का हो जाता है तो उसके बाद जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो ज़्यादा सिवियर क्रिएट करती हैं। और अगर अगर कोई इंसान अपने जो है रिटायरमेंट के बाद, जैसे 58 में अगर अक्सर लोग जो है रिटायर हो जाता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय, अगर उसके बाद अगर उसको इस इस जैसी बेनिफिशियल अगर चीज़ें मिल रही हैं तो ये बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी उसके लिए, ठीक है। लेकिन अगर आप देखिए बात क्या है कि क्या करना चाहिए सीनियर सिटीज़न को, देखिए यहाँ पे एक चीज़ बता रहे हैं कि जो लोग जो सीनियर सिटीज़न इंश्योरेंस लेते टाइम उससे पहले, जैसे मान लीजिए कि कोई इंसान है जिसकी उम्र पैंसठ साल है, ठीक है, अभी पाँच साल तक वो प्रीमियम ले सकता है, लेकिन पैंसठ साल तक वो अच्छा खासा तंदुरुस्त है, कोई भी बीमारी नहीं है, ना तो हार्ट डिजीज़ है, ना कोई भी बीमारी नहीं है। ऐसे ओल्ड लोग बहुत होते हैं ऐसे जो फिट हैं अच्छे एक्टिविटीज़ के साथ, तो उन्हें क्या है हंड्रेड परसेंट जो है खर्चा इंश्योरेंस कंपनी उठाएगी। जैसे मैंने आपको बताया ना कि इंश्योरेंस कंपनी क्या करती है, जब साठ साल से ज़्यादा होते हैं ना तो वो प्रीमियम तो लेती है, कुछ कुछ कंपनी अलाउ करती है पैंसठ तक, लेकिन वो ये कहती है कि हम अगर सौ रुपये खर्च कर रहे हैं तो आपको तीस चालीस रुपये करना पड़ेगा, उसमें से भी जो है हम रूम रेंट नहीं देंगे एक दिन से ज़्यादा, हम जो है आ, आ, आपका एम्बुलेंस का खर्च नहीं देंगे, बहुत सारे कंडीशंस रख देती है। तो उल्टा क्या होता है, कस्टमर इंश्योरेंस लेके भी जो है उसके ऊपर खर्चा पड़ता है ओल्ड एज में। अगर ओल्ड एज में अगर वो खुद ही है इनकम का सोर्स तो, तो ये ओवर बर्डन हो जाता है, है ना। तो इस चीज़ इसके लिए उन्होंने बोला कि अगर कोई बीमारी ही नहीं है और उसने इंश्योरेंस लिया है तो उसको जो है सौ परसेंट का पूरा बिल कंपनी लेगी, ठीक है। और इसके साथ साथ और हाँ, इसके साथ साथ जो है उसे बेस्ट फैसिलिटीज़ दी जाएगी, जैसे रूम रेंट, डिजीज़ सब लिमिट्स, ये सब चीज़ें नहीं लगाई जाएंगी जो पहले क्लेम्स लगाए जाते थे कि नहीं ये सब चीज़ें नहीं दी जाएंगी, ठीक है। तो अब देखते हैं आगे कितना ये इम्प्लीमेंट होता है।
और अब देखिए राइटर ये बता रहे हैं कि क्या क्या इश्यूज़ आ सकते हैं इससे। एक तो ये है कि देखिए पहली बात तो जो इंश्योरेंस पॉलिसी लेने वाले कंज्यूमर हैं उनके फेवरेबल में होनी चाहिए पचास के पैंसठ के बाद वो, ठीक है। और अब सत्तर के बाद सत्तर तक है तो ये अच्छा तो है, लेकिन डिपेंड करता है जो पहले फर्स्ट टाइम लेने वाला है तो उसके लिए एक्सपीरियंस कैसा होगा, कहीं उसका जो है कॉस्ट हाई ना बैठे फर्स्ट टाइम लेते टाइम, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, बाकी तो कुछ खास नहीं है, ये बेसिक। बाकी ये वेटिंग पीरियड का ये था कि जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपने इंश्योरेंस लिया है, ठीक है, और आपको मान लीजिए हार्ट अटैक डिजीज़ प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे इसका ट्रीटमेंट कराना है आपको, है ना, या फिर लिवर प्रॉब्लम है, कोई प्लांटेशन कराना है, कोई ऐसा ऑपरेशन बेस्ड है कुछ, तो आपको जो पहले क्या है इंश्योरेंस लेने के बाद भी कई बार क्या होता है कि वेटिंग में रहना पड़ता है बहुत साल तक। तो इसमें क्या इन्होंने कहा है कि वेटिंग पीरियड जो है ना वो छत्तीस मंथ से, यानी छत्तीस थर्टी सिक्स मंथ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, वेटिंग मंथ जो है। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पे जो प्रीमियम के चार्जेस हैं, जैसे मैंने बताया था ना कि ओल्ड एज में क्या होता है कि प्रीमियम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, और इंडिया का इन्फ्लेशन के हिसाब से हर साल प्रीमियम कम से कम पंद्रह परसेंट तक बढ़ जाता है। तो इन्होंने कहा कि वो चीज़ जो है कम होनी चाहिए, ठीक है, ऑन एन एवरेज पाँच साल में एक बार बढ़ाया जाए। तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। I think आपको समझ में आया होगा आज का आर्टिकल। Thank you.